Hello students and dear viewers, welcome back again Lakshya Classes. Today in this lecture I would like to discuss about the protein targeting or protein sorting. जैसा कि नाम से ही इंडिकेट होता है, Protein Targeting, Targeting का मतलब होता है लक्षित या लक्ष्य की ओर जाना। आर Protein Sorting, Sorting माने होता है सेपरेटिंग, अलग करना। As the name indicated, protein targeting, इसका मतलब ये है कि जब कोई नई नई प्रोटीन सिंथेसाइज होती है inside the cytoplasm of the cell with the help of the messenger RNA as well as ribosomes, then the newly synthesized protein reach, reaches to their proper destination. तो जो नई प्रोटीन सिंथेसाइज होती है वह सेल के अंदर अथवा सेल के बाहर अपने प्रॉपर डेस्टिनेशन में पहुंचती है, अपने प्रॉपर उचित लक्ष्य पर जाती है जहां उसकी आवश्यकता होती है, उसी को कहते हैं Protein Targeting अथवा सॉर्टिंग कहते हैं। सॉर्टिंग माने सेपरेटिंग। डेफिनेशन बड़ा क्लियर है। Targeting of protein, targeting, target माने होता है लक्ष्य, Targeting माने होता है लक्षित करना, लक्ष्य की ओर पहुंचाना। जैसे कोई प्रोटीन बन गई है तो प्रोटीन को मान लीजिए माइटोकॉन्ड्रिया में जाना है, प्रोटीन को मान लीजिए, अ, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के पास जाना है, प्रोटीन को किसी दूसरे सेल ऑर्गेनेली में जाना है, तो जो न्यूली सिंथेसाइज प्रोटीन होती है उसको किस टारगेट पे जाना है, उसका टारगेट आर्गन क्या है। जैसे मान लीजिए माइटोकॉन्ड्रिया में जाना है तो माइटोकॉन्ड्रिया इज द टारगेट। तो अगर newly synthesise protein mitochondria में जाएगी तो उसे कहेंगे targeting of protein to the mitochondria. यानी जो भी न्यूली सिंथेसाइज प्रोटीन होती है अपने निश्चित टारगेट की तरफ जाती है तो उसे कहते हैं टारगेटिंग ऑफ प्रोटीन, उसे कहते हैं। अब देखिए डेफिनेशन एग्जैक्ट देखिए, targeting of protein, targeting of protein from forming site to the target site is called protein targeting. जब किसी प्रोटीन की टारगेटिंग की जाती है कहाँ से, from forming site, forming site माने होता है बनने वाले बनने वाले साइट से, साइट माने किनारा, टू द टारगेट साइट, तो इसी को कहते हैं Protein Targeting. इसको बहुत अच्छे से समझ लीजिए कि, कि मान लीजिए जहाँ प्रोटीन बनती है सेल के साइटोप्लाज्म में, वो फार्मिंग साइट होता है, और जो नई प्रोटीन बनती है वो वहाँ से जिस पर्टिकुलर सेल ऑर्गेनली के पास जाती है उसका टारगेट साइट है। तो इस तरह से प्रोटीन के बनने की फार्मिंग साइट से टारगेट साइट पर पहुंचने की प्रक्रिया को ही कहते हैं Protein Targeting. इसको दूसरे शब्दों में कहते हैं transportation of protein to their final destination is called protein targeting.
जो नई नई प्रोटीन सिंथेसाइज होती है उसको फाइनल डेस्टिनेशन पर पहुंचना ही क्या है, Protein Targeting है। So the definition is very clear, targeting of protein from forming site to the targeting site या target site is called protein targeting. इस तरह से फार्मिंग साइट से प्रोटीन का टारगेट साइट की तरफ जाना, इसी को कहते हैं Protein Targeting. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Are targeting of protein from forming site, targeting of protein का मतलब होता है प्रोटीन को लक्षित करना, प्रोटीन को लक्ष्य की तरफ पहुंचाना। टारगेटिंग ऑफ प्रोटीन माने होता है प्रोटीन को लक्ष्य की तरफ पहुंचाना। फ्रॉम फार्मिंग साइट माने होता है बनने वाले साइट से। प्रोटीन कहाँ बनती है? साइटोप्लाज्म में। So it is very clear that targeting of protein from forming site, protein की टारगेटिंग कहाँ से? फार्मिंग साइट से। प्रोटीन कहाँ बनती है? साइटोप्लाज्म में। So the targeting of protein from forming site, इस तरह से प्रोटीन की टारगेटिंग कहाँ से? फार्मिंग साइट से। चूँकि प्रोटीन कहाँ बनती है? साइटोप्लाज्म से। To the targeting site, targeting site क्या है? कोई भी सेल ऑर्गेनली हो, ठीक है, कोई भी cell organelle, any other organelle of the cell is called as protein targeting और Protein Sorting. ठीक है, तो इस तरह से targeting of protein from forming site, protein की जो टारगेटिंग होती है कहाँ से? फ्रॉम फार्मिंग साइट। प्रोटीन की टारगेटिंग फ्रॉम फार्मिंग साइट, चूँकि प्रोटीन बनती कहाँ है? साइटोप्लाज्म में। So the targeting of protein from forming site to the target site, target कोई भी सेल ऑर्गेनली हो सकता है, any other organelle of the cell is called as protein targeting और protein sorting. So it is very clear that the targeting of protein, protein की टारगेटिंग, टारगेटिंग ऑफ प्रोटीन मतलब प्रोटीन को लक्षित करना, प्रोटीन को लक्ष्य तक पहुंचाना। कहाँ से पहुंचाना? फार्मिंग साइट से। फार्मिंग साइट क्या है? साइटोप्लाज्म। टारगेटिंग साइट क्या है? कोई भी सेल ऑर्गेनली, कोई भी सेल ऑर्गेनली हो सकता है, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया है या कोई अदर सेल ऑर्गेनली है। It's called protein targeting और Protein Sorting. ठीक है, आगे देखते हैं। प्रोटीन, Protein Targeting और protein sorting is the biological mechanism. Protein sorting means होता है सेपरेटिंग, ऊपर लिखा है। Protein Sorting मीन्स होता है सेपरेटिंग। ठीक है, आगे देखिए।
Protein targeting और protein sorting is the biological mechanism. Protein targeting अथवा Protein Sorting जो है एक बायोलॉजिकल मैकेनिज्म होती है, एक जैविक क्रियाविधि होती है, बाई which माने जिसके द्वारा proteins are transported to their appropriate destination within or outside of the cell. Protein targeting अथवा Protein Sorting, Protein targeting माने प्रोटीन को अपने लक्ष्य की तरफ पहुंचाना, प्रोटीन को लक्षित करना, और Protein Sorting माने होता है प्रोटीन को अलग करना। क्या है ये? The biological mechanism है, एक जैविक क्रियाविधि है, बाई which माने जिसके द्वारा proteins are transported, जिसके द्वारा प्रोटीन को ट्रांसपोर्ट किया जाता है, प्रोटीन का परिगमन किया जाता है, टू their appropriate destination, जिसके द्वारा प्रोटीन को ट्रांसपोर्ट उसके उचित डेस्टिनेशन यानी उचित स्थान पर किया जाता है। विद इन माने सेल, चाहे वो डेस्टिनेशन सेल के अंदर हो चाहे वो डेस्टिनेशन सेल के बाहर हो। ठीक है, आगे है protein can be transported to their inner space of an organ organelle. Protein को जो होता है किसी भी कोशिकांग के इनर स्पेस में भी ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है, परिगमन किया जा सकता है। डिफरेंट इंट्रासेलुलर मेम्ब्रेन, विभिन्न अंतःकोशीय झिल्लियों के बीच जो है ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन के पास ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है to the exterior of the cell, और सेल के बाहर जो है उसको ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं बाय सिक्रीशन माने स्रावण के द्वारा। Information content in the protein itself, वो सारी सूचनाएँ जो प्रोटीन के पास स्वयं मौजूद होती हैं, डायरेक्ट माने दिशा निर्देश देती हैं। The delivery process, delivery माने भेजना, वह सूचनाएँ जो स्वयं प्रोटीन के पास मौजूद रहती हैं वो दिशा निर्देश देती हैं। डिलीवरी प्रोसेस माने होता है पहुंचाने की प्रक्रिया को, करेक्टिंग सुधार करने को, सॉर्टिंग सेपरेट करने को, is crucial, ये बड़ी महत्वपूर्ण होती है फॉर the cell माने कोशिकाओं के लिए। Error have been linked to the multiple disease states, अगर इन सब में कोई कमी आ जाती है करेक्टिंग में, सॉर्टिंग में, प्रोसेसिंग में, डिलीवरी में, तो इसकी वजह से बहुत सारे मल्टीपल डिजीज स्टेट, स्टेट माने प्रवस्था, बहुत सारी बीमारियों की प्रवस्थाएं बन सकती हैं। ठीक है ना, बहुत सारी बीमारियों की प्रवस्था बन सकती है। आगे मैं मूव करके बताता हूँ, मूव करते हैं। Now we move forward. In 1970 Gunter Blobel conducted experiment on the transportation translocation of protein across the membrane. 1970 में गुंटर ब्लोबल ने एक एक्सपेरिमेंट संपन्न किया था जिसमें उन्होंने ट्रांसलोकेशन ऑफ प्रोटीन को दिखाया था अक्रॉस the membrane माने प्लाज्मा मेम्ब्रेन के पार। ब्लोबल then, Blobel क्या थे? असिस्टेंट प्रोफेसर थे रॉकफेलर यूनिवर्सिटी में। Built up upon the work of his colleagues George Palade, तो रॉकर यूनिवर्सिटी में थे जिन्होंने अपने सहयोगी जॉर्ज पैलेट की मदद से जो कार्य जो है संपन्न किया, बुल्टअप किया। खैर आगे बढ़ते हैं, जो मेन चीज़ें हैं, ये तो एक नॉलेज था।
इन यूकैरियोट्स, यूकैरियोटिक के केस में, in eukaryotic cell proteins are synthesized in two site. Eukaryotic में से प्रोटीन का जो संश्लेषण होता है दो किनारे पर होता है। नंबर वन होता है in cytoplasm, proteins are synthesized by the free ribosome. Cytoplasm में प्रोटीन का संश्लेषण, संश्लेषण जो होता है वो स्वतंत्र राइबोसोम के द्वारा होता है ऑन आर ई आर मेम्ब्रेन। और दूसरा होता है ऑन माने पर रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मेम्ब्रेन के ऊपर होता है। वो आगे बढ़ते हैं, now let us be move forward, आगे बात करते हैं। जैसे ये देखिए, पहला क्या है, जैसे फर्स्ट है, दो साइट है, एक proteins are synthesized by free ribosome. अगर प्रोटीन जो है फ्री राइबोसोम के द्वारा सिंथेसाइज होगी तब क्या होगा, if the proteins are synthesized by the free ribosome, तो वह प्रोटीन जो फ्री राइबोसोम के द्वारा, ऐसी प्रोटीन जो फ्री राइबोसोम के द्वारा सिंथेसाइज होती है, क्योंकि राइबोसोम जो होते हैं, कुछ राइबोसोम जो होते हैं साइटोप्लाज्म में स्कैटर्ड होते हैं, इधर उधर बिखरे होते हैं, उनको कहते हैं फ्री राइबोसोम। और उनके द्वारा जो प्रोटीन सिंथेसाइज होती है उनको कहा जाता है proteins are synthesized by the free ribosome. तो जो proteins of cytosol, so the protein which are synthesized by the free ribosome, ऐसी प्रोटीन जो स्वतंत्र राइबोसोम के द्वारा सिंथेसाइज होती है वो कौन कौन सी प्रोटीन होती है, प्रोटीन्स ऑफ साइटोसॉल, न्यूक्लियस, मतलब ये प्रोटीन यहाँ पर जाती है जो प्रोटीन फ्री राइबोसोम के द्वारा सिंथेसाइज की जाती है। Proteins of cytosol, nucleus, peroxisome, mitochondria, chloroplast are synthesized by free ribosome. यहाँ सब पे जो प्रोटीन जाती है, जितना भाई नाम यहाँ पर लिखा गया है, यहाँ पर जो भी प्रोटीन पहुँचती है they are synthesized by the free ribosome, उस फ्री राइबोसोम के द्वारा सिंथेसाइज होती हैं। Thus these all import protein from the cytoplasm. इस तरह ये सारे सेल ऑर्गेनेली जो होते हैं प्रोटीन को जो है इंपोर्ट करते हैं, यानी आयात करते हैं, कहाँ से, साइटोप्लाज्म से। तो इस तरह से प्रोटीन जो होती है स्वतंत्र राइबोसोम के द्वारा सिंथेसाइज होने वाली जो प्रोटीन होती है, प्रोटीन जो, जो फ्री राइबोसोम होते हैं वो प्रोटीन का संश्लेषण साइटोसॉल में करते हैं, और साइटोसॉल से ये प्रोटीन जो होती है डिफरेंट सेल ऑर्गेनेली को जाती है। So all these cell organelle, nucleus, peroxisome, mitochondria and chloroplast, all these cell organelle they have to import the, the protein from the cytosol of the cell. तो आगे है proteins are synthesized by the rough endoplasmic reticulum membrane, proteins are synthesized by the R E R membrane.
इसमें क्या है, proteins are synthesized by membrane bound ribosome. इसमें क्या होती है, वह प्रोटीन जो मेम्ब्रेन बाउंड राइबोसोम के द्वारा सिंथेसाइज होती है। ऐसी प्रोटीन जो जैसे आपका रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की मेम्ब्रेन होती है, आर ई आर मेम्ब्रेन, वहाँ पर बाउंड राइबोसोम होते हैं। वो कहाँ कहाँ जाती है, all proteins of endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum के अंदर जितनी भी प्रोटीन होती है, Golgi complex, lysosome, plasma membrane, extracellular protein such as collagen are synthesized on R E R protein. तो यहाँ ऊपर के जितने भी कोशिकांग का नाम लिखा गया है, इनके अंदर जो प्रोटीन होती है वो किसके द्वारा सिंथेसाइज होती है, आर ई आर के द्वारा, ठीक है। R E R membrane by membrane bound ribosome, ribo R E R माने रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर जो बाउंड राइबोसोम होते हैं उनके द्वारा सिंथेसाइज जो प्रोटीन होती है वो इन सेल ऑर्गेनली को भेजी जाती है। Thus protein of these organelle are import from R E R region. इस तरह से ऊपर के जितने भी सेल ऑर्गेनली होते हैं अपने प्रोटीन को रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर जो बाउंड राइबोसोम होती हैं वहाँ से सिंथेसाइज प्रोटीन को इंपोर्ट यानी आयात करते हैं। आगे देखते हैं, नेक्स्ट जो है ये एक डायग्राम दिखाया जा रहा है। आगे देखिए, ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस देखिए डीएनए में क्या होगा, रेप्लिकेशन होगा तो नए नए डीएनए बनेंगे। न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर डीएनए होगी, डीएनए में रेप्लिकेशन होगा तो बहुत सारे डीएनए बनेंगे, ट्रांसक्रिप्शन होगा तो मैसेंजर आरएनए बनेगी, ट्रांसलेशन होगा तो प्रोटीन सिंथेसाइज होगी। बिग सेल के अंदर दिखाते हैं, जैसे मान लीजिए ये सेल है, ठीक है, ये देखिए ये सेल है, सेल का ये न्यूक्लियस है, ये बाहर क्या है, बाहर ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये पीएम है, पीएम माने plasma membrane of the cell, ठीक है ना, ये पीएम है। अब ये क्या है, न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर क्या है, डीएनए है, इस डीएनए में रेप्लिकेशन होगा तो बहुत सारे डीएनए बनेंगे। ये न्यूक्लियस है, डबल मेम्ब्रेन है, outer nuclear membrane, inner nuclear membrane, ये न्यूक्ली, न्यूक्ली, इसके अंदर न्यूक्लियोप्लाज्म भरा होता है, ये साइटोप्लाज्म है। तो बहुत सारा इससे मतलब नहीं, आपको केवल डीएनए दे, जो मेनली हमको फोकस करना है डीएनए पे। तो डीएनए है, डीएनए में रेप्लिकेशन होगा, बहुत सारे डीएनए बनेंगे, ट्रांसक्रिप्शन होगा तो बन जाएगा मैसेंजर आरएनए, ठीक है। तो यहाँ, यहाँ पर देखिए, यहाँ एक एंजाइम होता है DNA dependent DNA polymerase enzyme, ठीक है। जो डीएनए है, डीएनए में रेप्लिकेशन होगा तो डीएनए बनेगी, ट्रांसक्रिप्शन होगा तो बनेगा मैसेंजर आरएनए। अभी मैसेंजर आरएनए देखिए यहाँ पर दिखाया गया बना है यहाँ पर, तो ये मैसेंजर आरएनए इस न्यूक्लियर पोर से बाहर आ जाएगा। तो जैसे ही मैसेंजर आरएनए न्यूक्लियर पोर से बाहर आ जाएगा साइटोप्लाज्म में, ये मैसेंजर आरएनए बाहर आ गया साइटोप्लाज्म में, इसके ऊपर राइबोसोम बाइंड कर जाएंगे। मैसेंजर आरएनए है, ये साइटोप्लाज्म में आ गया है, इसके ऊपर देखिए लार्ज सब यूनिट ऑफ राइबोसोम, इसके नीचे small sub unit of ribosome, bind कर लेते हैं, प्रोटीन को सिंथेसाइज करते हैं, ठीक है। आगे क्या है देखिए, कुछ और बताते हैं प्रोटीन सिंथेसिस के बारे में, some other information regarding to protein synthesis. अब देखिए, जो प्रोटीन सिंथेसाइज हो गई, ठीक है, ये प्रोटीन सिंथेसाइज हो गई, ये प्रोटीन, ये प्रोटीन जो होती है सिंथेसाइज हो गई, तो इसमें दो तरह की प्रोटीन होती है। जो प्रोटीन की टारगेटिंग होती है वो दो तरीके से हो, हो सकती है। प्रोटीन की जो टारगेटिंग है, प्रोटीन की टारगेटिंग दो प्रकार से हो सकती है। एक तो ये होता है कि प्रोटीन जो है सिंथेसाइज हो रही है और ट्रांसपोर्ट भी हो रहा है। जैसे मान लीजिए मैसेंजर आरएनए और राइबोसोम के द्वारा ये नई नई प्रोटीन बन रही है, ठीक है। अब पहला है को ट्रांसलेशनल ट्रांसलेशन एंड ट्रांसलोकेशन, दूसरा है post translo-, translation and translocation. को ट्रांसलेशन का मतलब होता है जैसे प्रोटीन का ट्रांसलेशन भी हो रहा है, ट्रांसलेशन का मतलब है प्रोटीन सिंथेसिस, एंड ट्रांसलोकेशन माने होता है movement from one place to the other place, movement from their forming site to their destination. तो को ट्रांसलेशन का मतलब होता है जैसे प्रोटीन एक सिंथेसाइज भी हो रही है और साथ साथ में ही अपने प्रॉपर डेस्टिनेशन पे मूव भी कर रही है, तो उसका, उसको कहते हैं को ट्रांसलेशन एंड ट्रांसलोकेशन। अब पोस्ट ट्रांसलेशन एंड ट्रांसलोकेशन क्या है कि जब कोई प्रोटीन सिंथेसाइज कंप्लीटली हो जाती है, when the protein will be completely synthesized, then it moves to their proper destination, and the proper destination will be either within the cell as like mitochondria, as well as other cell organelle, or outside of the cell, then such kind of the transport is known as post translational translocation. तो पहले हम बात करते हैं को ट्रांसलेशन एंड ट्रांसलोकेशन की। तो जैसे मान लीजिए, देखिए ये प्रोटीन, ये है मैसेंजर आरएनए, राइबोसोम लगे होते हैं, तो यहाँ पर प्रोटीन सिंथेसाइज हो जाएगी। प्रोटीन देखिए, protein formed and enters in ER lumen, protein यहाँ बनती है और इंटर करती है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ल्यूमेन में। ल्यूमेन माने होता है इंटरनल कैविटी। अब क्या होगा, यहाँ प्रोटीन बनेगी, प्रोटीन यहाँ बनेगी राइबोसोम के द्वारा, protein formed and enters in ER lumen, ठीक है, लिखा है प्रोटीन बनती है ईआर ल्यूमेन में एंटर करती है, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ल्यूमेन में एंटर करती है। देन गाल्जी कॉम्प्लेक्स के अंदर उसका होता है modification, maximum modification of protein occurs in the Golgi complex. फिर वो जो प्रोटीन बनती है, ठीक है, वो निकलती है सिक्रेटरी वेसाइकल्स के रूप में, ठीक है। तो फिर यहाँ से जाती है कहाँ पर, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, प्लांट वैक्यूल में, लाइसोसोम में। तो कुल मिला करके देखिए ये जो इतने पार्ट हैं, गाल्जी गाल्जी वैक्यूल के अंदर होता है मैक्सिमम प्रोटीन मॉडिफिकेशन। फिर यहाँ से सिक्रेटरी वेसिकल के रूप में प्रोटीन निकलती है और जाती है आउटसाइड ऑफ द सेल. तो यहाँ पर Golgi Golgi apparatus, plant vacuole, plasma membrane और लाइसोसोम, ये सब क्या है? Part of endomembrane system, endomembrane system के पार्ट हैं। फिर इन सबसे ये सारे एंडो एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के पार्ट हैं, इन सब के अंदर प्रॉपर मॉडिफिकेशन होगा, मैक्सिमम मॉडिफिकेशन गाल्जी कॉम्प्लेक्स में होगा। फिर प्रोटीन क्या होती है, यहाँ से जाएगी सेक्रेटरी वेसिकल के रूप में बाहर जाएगी, ठीक है। उसके बाद देखिए एग्जाम्पल आपको ट्रांसलेशन एंड ट्रांसलोकेशन प्रोटीन। अगर कोई पूछेगा कि प्रोटीन का ट्रांसले ट्रांसलेशन भी हो रहा है, प्रोटीन सिंथेसाइज भी हो रही है, प्रोटीन का ट्रांसलोकेशन भी हो रहा है। ट्रांसलेशन का मतलब सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन को माने सह साथ में, जैसे प्रोटीन सिंथेसाइज भी हो रही है और ट्रांसलोकेशन भी हो रहा है। इसका बेस्ट एग्जांपल क्या है? सिक्रेटरी प्रोटीन है, इंटीग्रल प्रोटीन है और सॉल्युबल प्रोटीन है। और दूसरा जो मैकेनिज्म है, दूसरा जो प्रोसेस है वो है, देखिए सेकंड है प्रोटीन, सेकंड है post translation and translocation. Post translation and translocation का मतलब होता है जैसे प्रोटीन सिंथेसाइज हो गई तो प्रोटीन सिंथेसाइज होने के पश्चात ही अपने दूसरे डेस्टिनेशन पे जाएगी। Suppose that the protein is synthesized inside the cytoplasm, तो प्रोटीन अगर साइटोप्लाज्म में सिंथेसाइज जब पूरी हो जाएगी, कंप्लीट प्रोटीन सिंथेसिस हो जाएगी, तब वहाँ से प्रॉपर डेस्टिनेशन की ओर जाएगी, चाहे उसका destination with in the cell हो, साइटोप्लाज्म के अंदर हो, चाहे साइटोप्लाज्म के बाहर हो। जैसे मान लीजिए साइटोप्लाज्म में ही माइटोकॉन्ड्रिया के पास जाना है या दूसरे सेल ऑर्गेनेल के पास जाना है, तो कंप्लीट सिंथेसिस के बाद ही जाएगी। So those protein which is completely formed, ऐसी प्रोटीन जो पूरी तरह बन जाती है, so those protein which are completely formed after the process of the translation, that will be that will be reaches to their proper destination and such kind of the transport is known as post translation translocation. जैसे मान लीजिए प्रोटीन की सिंथेसिस हो गई, अब यहाँ से उसको माइटोकॉन्ड्रिया चली गई, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ल्यूमेन में चली गई, पैराक्सीसोम में चली गई, क्लोरोप्लास्ट में चली गई, ठीक है। Example of those protein which are present in cytoplasm, इसका एग्जाम्पल है those protein which are present in cytoplasm, वह प्रोटीन जो साइटोप्लाज्म में पाई जाती हैं। Enzyme of glycolysis are present in cytoplasm, क्योंकि एंजाइम जो होते हैं ग्लाइकोलिसिस के वो साइटोप्लाज्म में पाए जाते हैं। तो इस तरह से transport to the nucleus, nucleus में ट्रांसपोर्ट, पेरिफेरल प्रोटीन और soluble protein, these are the example of the post translation translocation. Example of those protein, इसमें those protein कौन प्रोटीन आती हैं जो कि साइटोप्लाज्म में तो पाई जाती हैं, ठीक है ना, क्योंकि साइटोप्लाज्म में ही पाए जाते हैं ग्लाइकोलिसिस के एंजाइम, क्योंकि जो ग्लाइकोलिसिस होती है वो साइटोप्लाज्म में होती है। इस तरह से प्रोटीन जो होती है जो न्यूक्लियस में ट्रांसपोर्ट होती है, ठीक है, transport to nucleus. Peripheral protein जो किनारे किनारे प्रोटीन पाई जाती हैं, सॉल्युबल प्रोटीन होती है। तो इस तरह के सारे के ट्रांसपोर्ट को कहते हैं पोस्ट ट्रांसलेशन ट्रांसलोकेशन। ठीक है, that's all about today. We will discuss more and more detail in the later lectures. So this is the information regarding the protein synthesis, protein targeting and protein sorting. Only the we can say protein targeting and sorting. Protein synthesis the quite, quite separate aspects that we will discuss in the later case. Thanks to all of you watching the video. Thank you.